Hello future officers, my name is Hitendra Chaudhary and I welcome to all of you to iTube classes. दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं द इंडियन एक्सप्रेस के न्यूज़पेपर की एनालिसिस, जिसमें हम लोग कुछ टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे और आज हम लोग करने वाले हैं cryptocurrency के बारे में एक बहुत ही शानदार इंपॉर्टेंट एडिटोरियल। अगर आपको कोई पर्टिकुलर news देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हो, वहां पे आप पर्टिकुलर news के ऊपर क्लिक कर सकते हो तो उस पर्टिकुलर news को आप देख सकते हो। अगर कुछ news आपको नहीं देखनी है तो आप उसको स्किप कर सकते हो easily. So that is the point. चलिए ज्यादा डिले नहीं करते हैं, सीधा काम की बात करते हैं। तो ये आपके जो सामने है ना दोस्तों, ये है आज का फ्रंट पेज और फ्रंट पेज में सबसे पहली news है वो है वायरस के बारे में। देखिए पिछले दो साल से लगभग वायरस चल रहा है और हमें ये पता है कि वायरस अपना करेक्टर लगातार चेंज करता रहता है और वो जो करेक्टर चेंज होता है ना उसे कहते हैं म्यूटेशंस, यानी कि आपके वायरस के अंदर जो आरएनए वगैरह होते हैं उनकी फॉर्मेशन चेंज होती रहती है over a period of time. अभी तक जो सबसे खतरनाक वेरिएंट माना गया था वो था डेल्टा वेरिएंट, लेकिन अभी साउथ अफ्रीका के अंदर एक नया वेरिएंट मिला है जिसको डब्ल्यू एच ओ ने नाम दिया है OMICRON. यह डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा खतरनाक है। अभी तक ये कुछ कंट्रीज में लिमिटेड है, जैसे ये साउथ अफ्रीका में है, बोत्सवाना में है, इजराइल में तो एक इतना इंटरेस्टिंग केस आया कि वहां पे एक इंसान को तीन तीन डोज लग चुकी हैं, मतलब उसको बूस्टर डोज भी लग चुकी है, उसके बावजूद भी उसके अंदर इन्फेक्शन हो गया है। इसका मतलब ये है कि जो नया वेरिएंट आया ना OMICRON, इस ये हम जो वैक्सीन लगवा चुके हैं उसको भी बाईपास कर सकता है। मतलब वैक्सीनेटेड लोगों को भी उतना ही खतरा है जितना अनवैक्सीनेटेड लोगों को है, जिसकी वजह से डब्ल्यू एच ओ ने इसको बोला है variant of concern. Variant of concern दोस्तों वो वेरिएंट होता है जो मतलब जिसके लिए हमें कंसर्न होने की जरूरत है, जो थोड़ा सा खतरनाक होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए एक चीज और थोड़ा सा देखने को मिलेगा कि इंडिया ने 15 तारीख से अपनी फ्लाइट पूरी दुनिया के लिए खोल दी है। वहीं एक तरफ वेरिएंट ऑफ कंसर्न फैल गया है, दूसरी तरफ इंडिया ने अपनी फ्लाइट्स ओपन की हैं। इस मूव को काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया जाने वाला है आने वाले समय में, क्योंकि हो सकता है इसकी वजह से बहुत सारे लोग जो इन्फेक्टेड हों वो इंडिया के अंदर एंट्री कर जाएं और नया वेरिएंट जो है यहाँ पे थर्ड वेव भी आ सकती है। इसका एक इंपैक्ट जो है आपको पूरी तरह से सेंसेक्स के ऊपर देखने को मिलेगा, क्योंकि नए वेरिएंट की जब अभी बात चल रही है तो ऐसा माना जा रहा है कि जो मार्केट में रिकवरी हुई थी अभी तक वो रिकवरी अभी जो है वो बैकवर्ड आने वाली है, जिसकी वजह से सेंसेक्स भी कई पॉइंट नीचे आ गया था। तो ये कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे तो आपको देखने की जरूरत है। कहीं बहुत ज़्यादा एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हल्का फुल्का आई ना you should know what is happening around, तो उसके लिए था ये। खैर अगली जो news हमारे पास आती है वो आती है कि over fifty percent Bihar poor in new index based on health, education, standard of living. पहली बात तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि पॉवर्टी का मतलब सिर्फ ये ही नहीं होता कि वो आपके पास कितना पैसा है। पॉवर्टी का मतलब एजुकेशन भी होता है, पॉवर्टी का मतलब हेल्थ भी होता है, पॉवर्टी का मतलब ना बहुत सारी चीजें होता है, जिसे हम लोग मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी बोलते हैं। Are you getting this point? तो पैसे वाली पॉवर्टी अलग होती है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी अलग होती है, जिसके अंदर हम दूसरी डायमेंशन भी यहाँ पे कवर करते हैं। तो नीति आयोग ने मल्टी डायमेंशनल Poverty Index अभी रिलीज किया नीति आयोग ने, जिसमें बिहार को इंडिया का सबसे पुअरेस्ट स्टेट माना गया है। बिहार में 51.59, मतलब 52% ही समझ लीजिए, 52% पुअर लोग रहते हैं। झारखंड में 42% रहते हैं, उत्तर प्रदेश में 38% के लगभग लोग मल्टी डायमेंशनल Poverty Index में पुअर माने गए हैं। इसके अंदर हम लोग कौन-कौन सी चीजें कवर करते हैं? Health, education, standard of living. Standard of living मतलब आप पर कैपिटा इनकम समझ सकते हो। यहाँ पे 12 इंडिकेटर हैं, जैसे न्यूट्रिशन की बात करता है, स्कूल अटेंडेंस की बात करता है, year of schooling, drinking water, sanitation, housing, bank account वगैरह, इन सारी चीज़ों को कंसिडर किया जाता है। आपके घर में पक्का फर्श है कि नहीं है, आपके घर में फ्रिज है कि नहीं है, आपके घर में मोटरसाइकिल है, साइकिल है, कार है, इन सारी चीज़ों को कंसिडर किया जाता है मल्टी डायमेंशनल Poverty Index को निकालने के लिए। और ये इंडेक्स कोई, अ, नीति आयोग ने अपना नहीं बनाया, internationally United Nation Development Programme जो मल्टी डायमेंशनल Poverty Index निकालता है उसके अकॉर्डिंग ही इसको बनाया गया है। ठीक है, तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 2015-16 के बेसिस पे ये पूरे का पूरा इंडेक्स यहाँ पे निकाला गया है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था, आपको दिखाना चाहूँगा। यस, जो मल्टी डायमेंशनल Poverty Index है ना, तो ये किसको फॉलो करता है? ये फॉलो करता है Oxford Poverty and the Human Development Initiative OPHI और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के ग्लोबल मेथडोलॉजी को। मतलब जो मेथड यूएनडीपी फॉलो करता है वही मेथड नीति आयोग ने भी फॉलो किया है। तो इस तरह के फैक्ट आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इससे पहले इंडिया में जो Poverty Index निकाला गया था, वो सी रंगाराजन कमेटी के बेसिस पे निकाला गया था। सी रंगाराजन कमेटी बेसिकली जब बनाई गई थी तो उसने एक पॉवर्टी लाइन यहाँ पे किया था, लेकिन वो जो पॉवर्टी इंडेक्स इंडिया में पहले निकाला जाता था ना, उसमें ज़्यादातर ना एक या दो चीज़ों पर ही फोकस किया जाता था, जैसे पर कैपिटा इनकम हो गई या फिर न्यूट्रिशन हो गया, ठीक है, कुछ बास्केट्स होती थी वो खरीदने वाला सामान। लेकिन मल्टी डायमेंशनल Poverty Index में बहुत सारी चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है। तो आपको मैं बोलना चाहूँगा कि आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी multi multi dimensional Poverty Index को आप अच्छे से पढ़िए, इसको गूगल कीजिए और अपने नोट्स वगैरह में इसको भी डेफिनेटली आप ऐड कर सकते हो। एग्जाम में कई बार ये प्रीलिम्स में और मेंस में पूछा जा सकता है। खैर, अगली जो news हमारे पास आती है वो होती है ensure inclusive Afghan government RIC nation. कोई खास इंपॉर्टेंट news नहीं है क्योंकि रिपीटेड news है। RIC में देखो दोस्तों तीन कंट्री हैं, Russia, R for Russia, I for India और सी फॉर चाइना। तो इन तीन कंट्री का ग्रुप है जिसे RIC ग्रुप कहा जाता है। अब यह बनाया क्यों गया, इसका मोटिव क्या है? इसका मोटिव है अफगानिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी को इंश्योर करना। You know वहां पे तालिबान है और इनका सभी अभी फिलहाल दो ही मोटिव हैं। एक मोटिव है इनका इंक्लूसिव गवर्नमेंट का। इंक्लूसिव गवर्नमेंट वो गवर्नमेंट होती है जहां पे हम लोग सारे के सारे एथनिक ग्रुप्स को, वीमेन को इंक्लूड करते हैं गवर्नेंस में। अफगान में बहुत सारे ट्राइबल कम्युनिटीज रहती हैं, बहुत सारी एथनिक कम्युनिटीज रहती हैं, ठीक है। लेकिन जो तालिबान है ये बेसिकली पश्तून है, तो ये दूसरी एथनिसिटीज को इग्नोर करते हैं। तो RIC का मानना है कि आप भैया उनको भी इंक्लूड कीजिए गवर्नेंस में, वीमेन को भी इंक्लूड कीजिए गवर्नेंस में। तो एक हमारा कंसर्न तो सबसे बड़ा यही है। दूसरा जो हमारा कंसर्न है दोस्तों वो है टेररिज्म। इंडिया, रशिया और चाइना नहीं चाहते कि अफगानिस्तान की धरती को यूज किया जाए दूसरी कंट्री की अगेंस्ट में, no to bring out the terrorist activities, क्योंकि अल कायदा और आईसिस मतलब, अ, इस्लामिक स्टेट की अगर आप बात करो, इस समय दोनों अफगानिस्तान के अंदर एक्टिव हैं। तो RIC Countries चाहती हैं कि वो, अ, अ, मतलब अल कायदा और आईसिस जो हैं उसको वहां पे खत्म किया जाए, बेसिकली हेल्प करना चाहते हैं। तीसरा जो यहाँ पे कंसर्न है वो है ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस। इस समय अफगानिस्तान में पॉवर्टी का जो लेवल है ना बहुत ज्यादा ऊपर चला गया है, मतलब वहां पे इतनी ज्यादा पॉवर्टी और हंगर है इस टाइम पे, ड्रोट लाइक कंडीशन वहां पे हो गई है, because agriculture पूरी तरह से तहस नहस हो गया है। तो, अ, नहीं चाहती RIC कंट्री, वैसे तो पूरी दुनिया ही नहीं चाहती, यूनाइटेड नेशन भी नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता कि वहां पे भुखमरी आए, अ, लेकिन RIC जो कंट्री है वहां पे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देना चाहती हैं, जिसके लिए चाहती हैं कि, अ, you know Taliban के साथ हमारे रिलेशन जो इस तरह से रहें कि वो मना ना करें एंड ऑल that वो थिंग। उसके अलावा इंडिया का भी यहाँ पे कंसर्न था। इंडिया जो है पचास हजार मिलियन टन वीट ट्रकों में भर के भैया वो रखा हुआ है। कहाँ रखा हुआ है पता है आपको? पाकिस्तान के बॉर्डर पे रखा हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान को क्रॉस करके हम लोग अफगानिस्तान में पचास हजार मिलियन टन वीट पहुंचाना चाहते हैं ताकि वहां पे जो भूखमरी वाली सिचुएशन हो गई है उसको थोड़ा सा नो, अ, टैकल किया जा सके। लेकिन अभी पाकिस्तान ने उसको बंद किया हुआ था, मतलब इंडिया से जो हेल्प अफगानिस्तान जाना चाहती थी पाकिस्तान ने उसको मना कर दिया था। लेकिन अभी RIC कंट्री के प्रेशर के बाद अफगानी पाकिस्तान ने बोल दिया है कि आप इसको लेके जा सकते हो, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन उन्होंने रखी है, वो एक खैर अलग मैटर है। खैर तो यही कोई, अ, खास वैसे तो news नहीं थी, लेकिन हल्का फुल्का आइडिया आपको होना चाहिए। आगे कहता है Putin to visit India on December 6 will hold talks with the PM Modi. तो डेफिनेटली है, जब पुतिन इंडिया में आएगा तो पीएम मोदी के साथ ही, अ, मीटिंग करेंगे, प्रेसिडेंट के साथ भी करेंगे। तो ये आने वाले हैं इंडिया में, तो ये तो एक बड़ी बात है। लेकिन पुतिन ही अकेले नहीं आएंगे, इनके साथ फॉरेन मिनिस्टर भी आएंगे और डिफेंस मिनिस्टर भी आएंगे और 2+2 मिनिस्ट्रियल डायलॉग किया जाएगा।
टू प्लस टू मतलब आपके दो मिनिस्टर और हमारे दो मिनिस्टर, दोनों के बीच में जब बातचीत की जाती है उसे टू प्लस टू टॉक कहा जाता है। जनरली ये जो दो मिनिस्टर होते हैं ना, ये एक तो डिफेंस मिनिस्टर होते हैं और एक फॉरेन मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। फाइनेंस मिनिस्टर भी हो सकते हैं, लेकिन ज्यादातर फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर होते हैं। तो दो रशिया से और दो इंडिया से, दोनों आपस में डिस्कशन करेंगे, जिसे कहा जाता है टू प्लस टू डायलॉग। जिन भी कंट्री के साथ टू प्लस टू डायलॉग किया जाता है ना, उनके रिलेशन काफी गहरे होते हैं, क्योंकि वो सिर्फ ट्रेड तक लिमिटेड नहीं रहते हैं, वो डिफेंस के अंदर भी एग्रीमेंट करते हैं। और वैसे भी रशिया हमारा बहुत बड़ा डिफेंस पार्टनर तो है ही। आप कमेंट सेक्शन में मुझे क्या बताओगे? आप ये बताओगे कि टू प्लस टू डायलॉग इंडिया पहले कौन-कौन सी कंट्री के साथ कर चुका है। कई सारी कंट्री के साथ हमारा टू प्लस टू डायलॉग चलता है, वो आप मुझे बताओगे कौन सी कंट्री है। उसके अलावा और हम लोग कौन कौन सारे मुद्दों पे बात करने वाले हैं, डिफेंस पे बात करेंगे, ट्रेड पे बात करेंगे, इन्वेस्टमेंट पे बात करेंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट जो अग्रीमेंट और बातचीत होने वाली है दोस्तों, वो होने वाली है लॉजिस्टिक सपोर्ट के बारे में। देखिए, यूएसए के साथ ऑलरेडी हम लोग एक अग्रीमेंट कर चुके हैं जिसे लिमोवा कहा जाता है। अब इसी तरह का एक अग्रीमेंट हम लोग रशिया के साथ भी करने वाले हैं, लॉजिस्टिक। देखिए, लॉजिस्टिक का मतलब क्या होता है, मान लो युद्ध के समय में कुछ ऐसी सिचुएशन अगर हो गई तो रशिया के जहाज इंडिया में आ सकते हैं, यहाँ पे वो मेंटेनेंस कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं, रिफ्यूलिंग कर सकते हैं, रेस्ट कर सकते हैं। मतलब वो हमारे बेसिस को, एयरपोर्ट्स को यूज कर सकते हैं। युद्ध के समय में इंडिया भी रशिया के जो you know हवाई पट्टियाँ हैं, उनके एयरपोर्ट्स हैं, उनको यूज कर सकता है लॉजिस्टिक पर्पस के लिए, डिफेंस पर्पस के लिए नहीं, सिर्फ लॉजिस्टिक पर्पस के लिए। मतलब तेल भरवाना हुआ या कुछ रिपेयर करना हुआ, मेंटेनेंस करना हुआ, है ना, उसके लिए कर सकते हैं, पार्किंग करना हुआ। तो एक इस तरह का अग्रीमेंट ऑलरेडी हम लोग यूएसए के साथ कर चुके हैं, ठीक है। अभी हम लोग इसके साथ रशिया के साथ भी करने वाले हैं, जो कि you know मुझे तो लगता है काफी अच्छा एक वे फॉरवर्ड रहेगा इंडिया और रशिया के रिलेशनशिप के बारे में। क्योंकि देखिए, बात ऐसी है ना कि आजकल रशिया और चाइना के रिलेशनशिप भी काफ़ी क्लोज हो रहे हैं, लेकिन अगर इंडिया रशिया के साथ अपनी रिलेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है तो कहीं ना कहीं चाइना को हम लोग न्यूट्रल कर सकते हैं एक तरह से, क्योंकि रशिया थोड़ा बहुत चाइना के ऊपर दबाव बना सकता है इंडिया के साथ अपने रिलेशन को नॉर्मलाइज करने के लिए, है ना। लेकिन अगर हम लोग बहुत ज़्यादा यूरोप के, अमेरिका के क्लोज चले जाते हैं तो रशिया भी हमसे नाराज़ हो जाता है, तो उसका कहीं ना कहीं इंपैक्ट आपको इंडिया चाइना के रिलेशनशिप के ऊपर भी देखने को मिलता है, क्योंकि उस केस में रशिया आपको बहुत you know aggressively तरीके से सपोर्ट नहीं कर सकता। तो एक थोड़ा सा यहाँ पे एंगल भी नजर आता है। उसके अलावा इंडिया रशिया पहले ही कई सारे फोरम के पार्टिसिपेंट करते हैं, जैसे शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन और आर आई सी वगैरह ना, ऑलरेडी इसमें दोनों आपस में बातचीत करते ही रहते हैं। खैर, ये तो ये इतना ही टॉपिक था, इससे ज़्यादा इसमें हम लोग नहीं जाएंगे। एक जो टॉपिक आपका ये मैं आपको सजेस्ट करूंगा, ये रिकमेंडेड है, you know कल कॉन्स्टिट्यूशनल डे था, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे एक बहुत अच्छा आइडिया पेज में लिखा हुआ है। हालांकि ये सारी की सारी मोस्टली चीज़ें आपको जो यहाँ पे लिखी हुई मिलेंगी वो मोस्टली लक्ष्मीकांत में आप पढ़ चुके हो, लेकिन फिर भी मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इसको पढ़िए। थोड़ा सा यू नो पार्लियामेंट्री डिबेट्स के बारे में बताया गया है, जब कॉन्स्टिट्यूशन को इंट्रोड्यूस किया गया था, थोड़े कानून वगैरह के बारे में है ना, वो थोड़ा सा एक बताया गया है। तो थोड़ा सा आप देखोगे तो कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको यहाँ पे मिल सकती हैं, तो इसको आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। <clears throat> आज के एक्सप्लेन सेक्शन में जो पहली news है वो है OMICRON के बारे में ही है। तो अभी देखिए कोई नया वेरिएंट है तो हमें इसके बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है नहीं। आ, आने वाले समय में जब कुछ केसेस बढ़ेंगे, जब सैंपल्स आएंगे नए नए ना, तो OMICRON के बारे में हमें ज़्यादा पता चलेगा, तब इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो अभी इस इनिशियल स्टेज पे कोई बहुत ज़्यादा डिस्कशन करने का फ़ायदा इसमें है नहीं। आगे कहता है कि the importance of the Jewar airport, why it is needed and the areas it will serve. देखिए दिल्ली में हमारे पास जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, राइट, एक हमारे पास डोमेस्टिक एयरपोर्ट भी है। अब इसमें समस्या ये है कि दिल्ली की पॉपुलेशन, एनसीआर की पॉपुलेशन हो गई है बहुत ही ज़्यादा, और इसको हैंडल करने के लिए से भी अभी हमारे पास सिर्फ एक ही एयरपोर्ट है। तो हमें उस एयरपोर्ट के ऊपर बर्डन को कम करने के लिए एक दूसरा एयरपोर्ट भी बनाना है ताकि उस बर्डन को थोड़ा सा कम किया जा सके। उसके लिए नोएडा में एक एयरपोर्ट की अभी घोषणा की गई है, Jewar Airport, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे समझोगे तो यहाँ पे आपका ये Jewar Airport आता है और यहाँ पे आ जाता है आपका दिल्ली वाला एयरपोर्ट। तो यहाँ से जो है थोड़ा दूर पड़ता है, चालीस पचास किलोमीटर लगभग पड़ता है, ठीक है। मतलब नोएडा से 40 किलोमीटर दूर पड़ता है, फरीदाबाद से 40 किलोमीटर, गाजियाबाद से 40 किलोमीटर, तो मतलब 40-50 किलोमीटर के हेर फेर में ही है। इंदिरा गांधी जो आपका एयरपोर्ट है यहाँ से मेरे ख्याल से ये 72 किलोमीटर के लगभग पड़ता है। तो उसकी ट्रैफिक को थोड़ा सा यहाँ पे हैंडल कर सकता है, तो उस बर्डन को थोड़ा कम कर सकता है। बेसिकली इसको बनाने का पर्पज़ यही है, और ये पीपीपी मॉडल पे बनाया जा रही है। आपकी थोड़ा समझना पड़ेगा कि यानी कि पूरी तरह से सरकारी नहीं है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बनाया जा रहा है। तो इसको बनाने के लिए जो तीन शेयर होल्डर हैं वो कौन कौन से हैं, वो है हमारे गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश के अंदर जो डिपार्टमेंट ऑफ सिविल एविएशन आता है वो आता है, Greater Noida and the Yamuna Expressway Industrial Development Authority आता है। तो इनके पास जो है वो कुछ शेयर्स हैं, इतना याद करने की जरूरत नहीं है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, बस थोड़ा बहुत आपको ये पता होना चाहिए कि ये क्या है क्या नहीं है, ठीक है। अभी इनिशियली इसमें इंटरनेशनल फ्लाइट वगैरह नहीं जाएंगी, सिर्फ डोमेस्टिक फ्लाइट ही जाने वाली है बेसिकली। और 12 मिलियन पैसेंजर को ये एक साल में अभी हैंडल करेगा, और जिसकी संख्या बढ़ा के 2050 तक 70 मिलियन पैसेंजर की जा सकती है। मतलब कहने का ये है कि धीरे धीरे, क्योंकि हमारा जो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है ना वो 110 मिलियन पैसेंजर को डील करता है एनुअली, मतलब अपनी कैपेसिटी को वो पूरा कर चुका है। तो ये थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा, हल्का फुल्का, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ठीक है, जो एक नया प्रोजेक्ट है तो थोड़ा सा उसको हम लोग देख सकते हैं। इकोनॉमी वाले सेक्शन में RBI accepts most of the panel proposal, silent on the corporate foray into the banking. देखिए वैसे तो कोई बहुत ज़्यादा news नहीं है, लेकिन एक जो इंपॉर्टेंट मुद्दा था इस पूरी news का वो ये था कि जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउस हैं जैसे रिलायंस है, टाटा है, बिरला है, अडानी है, क्या इनको भी हम लोग बैंकिंग सेक्टर के अंदर अलाउ करेंगे कि नहीं करेंगे। उसके लिए आरबीआई ने कुछ समय पहले एक इंटरनल वर्किंग ग्रुप का पैनल बनाया था जिसने बहुत सारी रिकमेंडेशंस यहाँ पे दी थी। बेसिकली थर्टी थ्री टोटल रिकमेंडेशन दी गई थी, जिनमें से 21 रिकमेंडेशंस को एक्चुअली अलाउ कर दिया गया है। तो बेसिकली रिकमेंडेशन यही थी कि बैंकिंग सेक्टर को कैसे इंप्रूव किया जाए, you know non performing assets के बारे में था, डिजिटल करेंसीज के बारे में था, उसके बारे में बहुत सारी डिस्कशन थी। लेकिन एक जो रिकमेंडेशन थी वो यही थी कि क्या कॉर्पोरेट्स को भी हम लोग बैंकों का लाइसेंस देंगे कि नहीं देंगे। इसके ऊपर आरबीआई ने अभी कुछ भी येस भी नहीं बोला है, नो भी नहीं बोला है। तो आगे देखना रहेगा फ्यूचर में कि क्या भैया ये जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउस है रिलायंस, बिरला, टाटा, अंबानी, उनको लाइसेंस दिया जा सकता है कि नहीं दिया जा सकता है। तो उसके बारे में ही ये पूरा था। अ, क्योंकि यूएसए वगैरह में अगर आप बात करो तो वहाँ पे बड़े-बड़े जो कॉर्पोरेट हाउस होते हैं ना, वो अपने उनके खुद के बैंक भी होते हैं। यूरोप में, अमेरिका में, यूरोप में बहुत सारे छोटे-छोटे जो है प्राइवेट बैंक्स होते हैं। इंडिया में अभी उतने नहीं हैं क्योंकि हम लोग ज़्यादा थोड़ा सा टफ रेगुलेशन यहाँ पे रखते हैं बैंकिंग सेक्टर में as compare to Europe and America. ठीक है, चलिए now let's talk about today's editorial and it talks about the crypto politics. Crypto मतलब cryptocurrency, पॉलिटिक्स मतलब पॉलिटिक्स, तो इनको दोनों को कंबाइन करके इसने क्रिप्टो पॉलिटिक्स नाम की अपनी एक टर्म बना दी है। But we very well know what is about crypto. Crypto is like a digital currency. हालांकि दोस्तों इसमें नाम करेंसी है लेकिन एक्चुअली ये करेंसी नहीं है। मतलब इन द सेंस देखिए करेंसी क्या होता है, करेंसी, करेंसी का मतलब होता है कि जब आप किसी चीज को you know, uh, जैसे रुपया हो गया, डॉलर हो गया, इसको गिव एंड टेक के लिए यूज करते हो, एक्सचेंज के लिए यूज करते हो। लेकिन क्या आपने देखा क्या इंडिया में हम लोग बिटकॉइन को एक्सचेंज के लिए यूज करते हैं? बिल्कुल भी नहीं करते। Even all over the world, हाँ कहीं पे भी एक दो जगह को छोड़ के cryptocurrency को, बिटकॉइन वगैरह को एक्सचेंज के लिए यूज नहीं किया जाता है। ऐसा नहीं होगा कि कल को आप you know टाटा के शोरूम में चले जाओ कि आप बिटकॉइन में पेमेंट करके गाड़ी खरीद सकते हो, ऐसा नहीं है। तो cryptocurrency एज सच करेंसी नहीं है, cryptocurrency एक एसेट है जिसमें, जिसको आप सेल करते हो, परचेज करते हो बेसिकली। ठीक है, तो उसके बारे में ही हल्का फुल्का यहाँ पे बता रखा है। तो अभी बात यह है कि अभी ड्राफ्ट लेजिस्लेशन अभी विंटर सेशन में, अ, इंट्रोड्यूस किया जाएगा cryptocurrency को लेके, जिसमें cryptocurrency को रेगुलेशन करने की बात यहाँ पे चल रही है। लेकिन समस्या यह है कि आरबीआई का इसके ऊपर क्या स्टैंड है। आरबीआई चाहता है कि cryptocurrency को इंडिया में पूरी तरह से बैन किया जा सके। ठीक है, देखिए cryptocurrency सिर्फ एक डिजिटल, एक टेक्निकल सब्जेक्ट नहीं है, ये एक बड़ा मुद्दा है। अब आप ये समझ के देखिए cryptocurrency, बिटकॉइन वगैरह या जो भी हैं करेंसीज हैं, इनको लॉन्च क्यों किया गया था, इसके पीछे पर्पस क्या था? इसके पीछे पर्पस था कि हमारी पैसे के ऊपर जो गवर्नमेंट का कंट्रोल रहता है ना, उस कंट्रोल को खत्म करना। क्योंकि हमारे हाथ में जो डॉलर होता है, रुपया होता है, जो भी करेंसी होती है, इसके ऊपर हमारे सेंट्रल बैंक का कंट्रोल है, यानी कि गवर्नमेंट का कंट्रोल है। तो गवर्नमेंट अपनी मर्जी से उसकी सप्लाई को इंक्रीज कर सकती है, डिक्रीज कर सकती है।
cryptocurrency का बेसिकली यही पर्पस था कि हम मॉनेटरी सिस्टम को you know democratise करने वाले हैं, इसका लोकतांत्रिकरण करेंगे ताकि पावर एक्चुअली लोगों के हाथ में आए। तो ये फेथ का मुद्दा भी है, सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल मुद्दा नहीं है, ये फेथ का मुद्दा भी है। लोग cryptocurrency में क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं? क्योंकि उनको अपनी नॉर्मल करेंसी के अंदर बिलीफ कम है। ये भी यहाँ पे एक बहुत बड़ा मुद्दा है, ठीक है। उसके अलावा कहता है कि cryptocurrency बहुत ही फैसिनेटिंग टेक्नोलॉजी है, डेफिनेटली है, ऑब्वियसली है कि नई टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू आप लोग ये सारी चीजें कर सकते हो। तो इसके बहुत सारे पॉजिटिव इंपैक्ट भी हैं। तो आरबीआई ये नहीं कह सकता कि हम इसको पूरी तरह से बैन कर दो। अरे भैया, उसका जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है उसको तो आप यूज करिए ना कम से कम। ये यहाँ पे थोड़ा सा आ, समस्या यहाँ पे नजर आती है। दूसरी बात यह है कि जो ट्रस्ट है लोगों का, आपकी अगर नॉर्मल करेंसी के ऊपर लोगों का ट्रस्ट बढ़ेगा तो डेफिनेटली लोग cryptocurrency की तरफ कम जाना शुरू करेंगे। तो एक तो यहाँ पे ये बढ़ाने वाली बात भी है, मतलब ट्रस्ट बढ़ाइए लोगों का अपनी करेंसी के अंदर, लोग बिटकॉइन की तरफ अपने आप ही जाना बंद कर देंगे, है ना। ये यहाँ पे थोड़ा सा देखने वाली बात है। दूसरी बात कहता है कि ये cryptocurrency की जो हमारा मॉनेटरी सिस्टम है उसके बारे में बात करता है। देखिए बात यह है कि हाँ, हमारा जो मॉनेटरी सिस्टम है यानी कि पैसे की जो सप्लाई वगैरह होती है, इसके ऊपर पूरी तरह से सरकार का कंट्रोल होता है। तो कोई भी सरकार नहीं चाहेगी कि उसका कंट्रोल कम हो जाए because of the cryptocurrency, ठीक है। अब आप यहाँ पे एक चीज देखिए कि ये जो पैसा है ना, यानी कि डॉलर है, रुपया है, इस आर्टिकल में कहा गया है कि इस पैसे का, डॉलर का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है मॉडर्न नेशंस बनाने में। जैसे वर्ल्ड वॉर वन या वर्ल्ड वॉर टू या इससे पहले जो भी मॉडर्न नेशन बने हैं, इनका एक बहुत फाउंडेशनल रोल होता है वहां की करेंसी। जब तक उस करेंसी की वैल्यू है, लोग उस करेंसी में बिलीव करते हैं, तो वो कंट्री भी स्टेबल रहा है। तो इसीलिए कोई भी कंट्री नहीं चाहेगी, कोई भी सरकार नहीं चाहेगी कि उस करेंसी को डिस्टेबलाइज किया जाए, क्योंकि करेंसी को डिस्टेबलाइज होने का सीधा सीधा सा मतलब है वो कि पूरी कंट्री ही डिस्टेबलाइज हो गई है, ठीक है, पूरी कंट्री ही स्टेबलाइज हो गई है। अब सोचने की बात यह है कि cryptocurrency, देखिए कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि डिजिटल करेंसी, ये cryptocurrency एक डिजिटल करेंसी है जिसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा है नहीं। इस एडिटर में यह कहा गया है cryptocurrency भी मटेरियल के ऊपर डिपेंड करती है, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर डिपेंड करती है। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि cryptocurrency तो सिर्फ आपके मोबाइल में होती है, लैपटॉप में होती है, लेकिन उसको जनरेट करने के लिए बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, और अगर सरकार उस इंफ्रास्ट्रक्चर को रेगुलेट कर सकती है तो मतलब बिटकॉइन को भी रेगुलेट कर सकती है। ऐसा चाइना पहले ही कर चुका है। देखिए cryptocurrency को माइनिंग किया जाता है और वह माइनिंग कंप्यूटर्स के थ्रू होती है, और ये आपके जैसे मेरे जैसे नॉर्मल लैपटॉप कंप्यूटर नहीं होते हैं भैया, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंप्यूटर और हार्डवेयर होता है, बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं जिसके अंदर cryptocurrency को बनाया जाता है। तो अगर सरकार उसको कंट्रोल करेगी तो ओवरऑल हम लोग cryptocurrency को भी कंट्रोल कर सकते हैं। चाइना ने ऐसा कर दिया है क्योंकि चाइना ने अपनी कंट्री में बिटकॉइन की माइनिंग को पूरी तरह से बंद कर दिया है, ठीक है। अब यहां पे सवाल यह उठता है कि cryptocurrency की कुछ लिमिटेशंस हैं।
ठीक है, cryptocurrency की स्ट्रेंथ अलग बात है, वो सारी की सारी चीजें अलग हैं, लेकिन उसके बावजूद भी cryptocurrency भी स्टेबल नहीं है। जनरली लोग cryptocurrency को एक स्टेबल करेंसी मानते हैं, लेकिन पिछले दिनों आपने देखा होगा कि cryptocurrency में बहुत ज़्यादा कभी उसकी कीमत बढ़ जाती है, कभी लो हो जाती है, तो वो भी उतना स्टेबल नहीं है जितना प्रोमिस किया जाता है। तो इसका मतलब cryptocurrency के अंदर भी वेरिएशंस होना डेफिनेटली यहाँ पे पॉसिबल है। तो कहता है कि cryptocurrency दोस्तों करेंसी नहीं है, ये एसेट है, ये एसेट है। और आप एक समझ, बात समझ लीजिए कि एसेट का मतलब यह है जैसे आपकी कोई कार है, आपने कोई ज़मीन खरीदी है ना, किसी कंपनी के स्टॉक खरीदे, वो भी तो एक एसेट है। cryptocurrency भी एक एसेट है। जब आप लोगों को दूसरे एसेट में इन्वेस्ट करने के लिए मना नहीं कर सकते तो cryptocurrency में इन्वेस्ट करने के लिए क्यों मना कर रहे हो? अगर मान लो स्टॉक मार्केट में मैंने टाटा के शेयर्स खरीदे और मुझे नुकसान होता है तो वो मेरा प्राइवेट नुकसान है ना। इसी तरह से cryptocurrency के अंदर कोई आदमी इन्वेस्ट कर रहा है तो आप उसको अपने दिल पे क्यों ले रहे हो भैया? वो उसका प्राइवेट नुकसान है, उसको होने दीजिए, क्या दिक्कत आपको, है ना। ऐसा इस आर्टिकल में कहा गया है कि सरकार को उसको एक्चुअली बैन नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोगों की चॉइस है कि वो किसी एसेट के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते, उनकी मतलब है, ठीक है। तो cryptocurrency को बेसिकली आप पूरी तरह से आइसोलेट नहीं कर सकते। अभी क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि देखिए इंडिया में cryptocurrency को लेकर बहुत सारी एडवर्टीजमेंट चलती हैं, कभी रणबीर कपूर ऐड करता है, रणवीर सिंह ऐड करता है, आयुष्मान खुराना ऐड करता है। इस समय इंडिया में बहुत सारे लोगों ने cryptocurrency के अंदर इन्वेस्ट किया हुआ है। इसमें कुछ छोटे इन्वेस्टर भी हैं, मेरे जैसे आपके जैसे लोग, और बहुत कुछ बड़े इन्वेस्टर भी हैं। तो इस समय cryptocurrency को बैन करना is not a good choice, क्योंकि वो लोग भी सरकार के ऊपर दबाव बनाएंगे, क्योंकि उन्होंने अपना लाखों करोड़ों रुपया वहां पे इन्वेस्ट कर रखा है। तो अभी सरकार के लिए आसान नहीं है उसको बैन करना, क्योंकि सरकार उसको बैन करेगी तो सबका पैसा डूब जाएगा। और ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भैया या तो पहले आपने अलाउ नहीं करना चाहिए था, हम लोग इन्वेस्ट ना करते, पहले तो आपने अलाउ कर दिया, हमने अपना पैसा उसके अंदर इन्वेस्ट कर दिया, अभी आप उसको मना कर रहे हो। तो ये भी कहीं ना कहीं सरकार की कमी है, क्योंकि इस समय जो cryptocurrency के इन्वेस्टर्स हैं ना, वो सरकार के ऊपर दबाव बना रहे हैं कि सरकार उसको यहाँ पे बैन ना करे, ठीक है। लेकिन सरकार को यह भी देखना पड़ेगा कि आप cryptocurrency को जब यूज़ करते हो या cryptocurrency को बैन करते हो तो इसका हमारी ओवरऑल मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, हमारा जो नॉर्मल करेंसी है, फ्लो है, है ना, बैंकिंग सेक्टर, उसके ऊपर यहाँ पे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो उसके लेके जो है यहाँ पे पूरी बात की गई है। तो पूरा इन्वेस्टमेंट को लेके यहाँ पे बात की है कि आप पूरी तरह से उसको बैन मत करिए, क्योंकि बैन करोगे तो फिर बहुत सारे इन्वेस्टर्स हैं और वो सारी सारी चीज़ें। देखिए हर चीज़ के ना पॉजिटिव और नेगेटिव आस्पेक्ट होते हैं, हर टेक्नोलॉजी के पॉजिटिव नेगेटिव आस्पेक्ट होते हैं। इसी तरह से cryptocurrency के साथ जो टेक्नोलॉजी आती है जिसे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी कहा जाता है, इसका सरकार बहुत सारी चीज़ों में अपने प्रॉफिट के लिए यूज़ कर सकती है उस टेक्नोलॉजी का, है ना, डिजिटल करेंसी के लिए यूज़ कर सकती है, पेमेंट के लिए यूज़ कर सकती है, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के लिए यूज़ कर सकती है और रियल टाइम पेमेंट के लिए यूज़ कर सकती है, तो उसका बेनिफिट भी आपको मिलता है। तो सरकार को या आरबीआई को चाहिए कि उसको पूरी तरह से बैन ना करके उसको कुछ इस तरह से रेगुलेट करे कि वो ओवरऑल हमारे मॉनेटरी सिस्टम का ही पार्ट बने और हमारी ओवरऑल मॉनेटरी सिस्टम को जो है स्टेबलाइज करे, तो rather than banning it outrightly. ठीक है, तो इस आर्टिकल के अंदर थोड़ा बहुत यही बताया गया है। आ, कोई नया मुद्दा नहीं है, पुराना मुद्दा है, क्योंकि अभी अभी cryptocurrency का बिल विंटर सेशन में इंट्रोड्यूस किया जाएगा, तो लेट्स सी उसके अंदर क्या रहता है कि आरबीआई इसको बैन करता है कि नहीं करता है, तो उसके बारे में ही थोड़ा यहाँ पे बताया गया था। चलिए, तो आज के एडिटोरियल में इतने ही कुछ पॉइंट्स थे हमारे पास। आई होप हम लोगों ने ठीक ठाक इसको डिस्कशन किया होगा, और अगर आपको हमारा एनालिसिस या डिस्कशन ठीक ठाक लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फॉर मोर अपडेट्स, क्योंकि हम आपके लिए रोज एनालिसिस तो लेके आते ही हैं, उसके अलावा और भी बहुत सारा न्यूज़ मटेरियल आपके लिए लेके आते हैं। अगर आप व्हाट्सएप पे हो तो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। अगर आप Telegram वगैरह यूज़ करते हो, इंस्टाग्राम यूज़ करते हो, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर हम आपको डेली न्यूज़पेपर का पीडीएफ फॉर्मेट देते हैं और भी बहुत सारा मटेरियल वहाँ पे अपडेट करते हैं जिसको आप बेनिफिट उठा सकते हो। चलिए, that is all for the day. Thank you very much, all the best, जय हिंद।